तो वल्लकप तुहजाल 2320 रूह होने से ज़ेस्ट पहले बेस टाई ने भारत्य टीम स्क्वाड में एक बड़ा बड़ाव एक बड़ी चेंजिस की है जहां आर्सविन की हो चुकी है इंडिया टीम स्क्वाड में इंटरी वल्लकप 200020 इसके लिए जहां अस्विन को पहले वर्ल्लकप 2023 के लिए भारती टीम स्क्वाड में नहीं चुना गया था इसके साथ ही साथ आक्सर पटेल वर्ल्लकप 2023 से पूरी तरह से बाहर हो चुके इंजिरी की वज़े से जोबी तक पूरी तरह से फिट नहीं हो पाई थे जहां वर्लकप 2023 के लिए अक्सर पटेल को पहले टीम स्क्वाड में चुना गया था लेकिन अब अक्सर पटेल बाहर हो चुके और अधी चंदरा अस्विन को भारती टीम स्क्वाड में सामिल कर लिया गया है वर्ल्लकप तुहजालतीय इसके लिए और वर्लकप तुहजालतीय इसके लिए बीचिते ने टीम इंडिया का फानल स्कुराइड एनॉंस कर दिया है अब इसके बार कोई भी चेंजिस या फिर बदलाओं नहीं होंगे अंतिल और अनलेस कोई खिलाड इंजर ना हो जाए तो भारत में शुरू होने वाले वर्लकप तुहजालतीय इसके लिए कोछ इस तरह से टीम इंडिया का कन्फरम और फानल टीम स्कुराइड तो यह टीम इंडिया का 15 मेंबर स्टीम स्कुराड वलकप तुहजालतीय इसके लिए जहाँ हमने आपको पहले ही बता दिया कि अस्वीन को वल्लकप 20003 इसके लिए भारती88 स्कुराड में एंट्रे होने जा रही है जहां हमने आपको बता दे कि रविज तेम वल्लकप 20003 इसके बैक अप खिलाड़ें में रखा जाएगा कि एकर कोई खिलाड़े जर्ट हो जाता है तो उन्हें मैंनी स्कौाइड में सामिल कर लिया जाएगा और बिल्कुल आज ऐसा ही हुआ बेस डाइन है आज विन को फारती तीम स्कौाइड में सामिल कर लिया है और अक्सर प्टेल वर्लकप से बार हो चुके हैं इंजिरी की सब्सक्राइब लेटस्ट के रिकेट न्यूतन बेस और वीडियो जबकि डेली ड्रीम एलेवन फेंटेसी टीम बिल्कुल फ्री में प्रवाइड की जाती है लिंक डिस्क्रेप्शन में जया गया है जबकि वाट्सअप चैनल को भी फॉलो करना ना भूलें